हेलो एवरीवन, कैसे आप सब लोग? आई होप आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज आपको मैं करवाऊंगा class 10 का Maths Chapter 9। इसके अंदर एक ही एक्सरसाइज है और इस एक्सरसाइज में टोटल 16 क्वेश्चन है और 16 के 16 क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसमें स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन है। आज मैं आपको सभी के सभी स्टेटमेंट को कैसे क्रैक करना है, कैसे उसके साथ खेलना है, वो सारी ही चीज़ मैं आज आपको इस वीडियो में बता दूंगा। आपको कोई भी क्वेश्चन मुश्किल नहीं लगेगा, सारे क्वेश्चन आपको बहुत ईजी लगने वाले हैं, क्योंकि मैं हर एक स्टेटमेंट को ऐसे मचोड़ के ऐसे करके ऐसे कर दूँ ना आपके सामने, आपको सारी चीज़ ईजी लगने वाली है। तो वीडियो में बने रहो एंड तक। आइए चलिए करते हैं स्टार्ट Question no. 1 से। Question no. 1 क्या है, क्या रहा है ये देख लेते हैं। A circus artist is climbing a 20 metre long rope. देखो, एक सर्कस आर्टिस्ट है जो कि एक 20 मीटर लंबी रस्सी पे चढ़ रहा है, which is tightly stretch and the tied from the top of the vertical pole. जो रस्सी है ना, जो रस्सी है वो किससे बंधी हुई है? एक वर्टिकल पोल से बंधी है। तो ये मैंने मान लिया पोल, पोल कहाँ पे होगा? धरती पे होगा। ये मैंने मान लिया ग्राउंड लेवल। और यहाँ से टॉप ऑफ द पोल से एक रस्सी बंधी हुई है जो कि कितनी मीटर की है? 20 मीटर की है। आगे चलते हैं। Find the height of the pole. हमें निकालना है हाइट ऑफ द पोल, मतलब कि ये चीज़, ठीक है। इसको मैं मान लेता हूँ ए, इसको मान लेता हूँ बी, इसको मान लेता हूँ सी। If the angle is made by the rope with the ground level is 30 degree, तो यहाँ पे जो है एंगल बन रहा है आपका 30 डिग्री, मतलब जो थीटा बन रहा है आपका वो 30 डिग्री बन रहा है। तो इस क्वेश्चन को कैसे आपको सॉल्व करना है देख लेते हैं। तो उस क्वेश्चन को तोड़ना कैसे वो देखो, हमें एक रूल पता है, P B P H H B, Pandit Badri Prasad हर हर बोले, पंडित बद्री प्रसाद हर हर भोले, या फिर हम इसको ऐसे भी याद करते हैं, पाकिस्तान भूखा प्यासा हिंदुस्तान हरा भरा। इसमें से दो चीज़ निकालनी है। देखो ये जो चीज़ है आपकी, पहले मैं थीटा निकाल देता हूँ। थीटा कितना है इसमें? 30 डिग्री निकाल है। निकालना क्या है? ए बी निकालना है। ए बी का मतलब हमें एच निकालना है और एच क्या है हमारा? हाइट ऑफ द पोल है, ठीक है। तो मतलब क्या हुआ, इसका परपेंडिकुलर है और ये जो है आपका हाइपोटेनस है, मतलब कि एच है। एच कितना मीटर है? 20 मीटर। अब यहाँ से आप कंक्लूजन निकालो कि आपको दो कौन सी चीज़ दिखाई दे रही है। बेस की तो इसमें बात ही नहीं हुई, बात हो रही है परपेंडिकुलर की और हाइपोटेनस की। तो परपेंडिकुलर और हाइपोटेनस किसका कॉलम है? साइन का कॉलम है। साइन कॉस टेन होता है ना, तो ऐसे करना है, पी अपॉन में एच इक्वल टू क्या होता है हमारा? Sine theta. क्वेश्चन में वही चीज़ अप्लाई करेंगे जो चीज़ हमें दिया हुआ है और जो चीज़ हमें निकालना है, बस उन्हीं दोनों चीज़ों का ही यूज़ करना है। पी की जगह पे क्या यूज़ करेंगे? पी की जगह पे हम एच यूज़ करेंगे क्योंकि हाइट ऑफ द पोल है। एच की जगह पे 20 यूज़ करेंगे, हाइपोटेनस है। साइन थीटा की जगह पे 30 डिग्री है तो 30 डिग्री यूज़ करेंगे। तो एच अपॉन में 20 इक्वल टू साइन 30 की वैल्यू आपको पता होगी 1/2। ये डिवाइड में इधर आके जाएगा तो एच की वैल्यू क्या आ जाएगी? 20 बाई में 2, 2, 2, 2 टेन जा टेन, टू टेन या ट्वेंटी हो गया, और यहाँ पे आ गया हमारा टेन मीटर, जो कि हमारा क्या होगा, हाइट ऑफ द पोल आ जाएगा। ठीक है, आई होप आपको Question no. 1 जो है आसानी से और अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अब मैं आपको करवाऊँ Question no. 2, जो कि मैं स्टेटमेंट इसमें से पढ़ रहा हूँ आपके लिए, क्योंकि मेरे पास जो बोर्ड है वो छोटा सा है, इसमें क्वेश्चन स्टेटमेंट और प्लस में आपका सॉल्यूशन नहीं आ पाता, इसलिए मैं इसमें से रीड कर रहा हूँ। स्टेटमेंट आपके सामने मैं ला दूंगा, ठीक है, स्क्रीन पर। तो क्वेश्चन ये कह रहा है, देखो, a tree break due to the storm and the broken part bend. देखो एक पेड़ है, देखो पेड़ यहाँ पर है जो कि ग्राउंड पर है, यहाँ से पेड़ जो है टूट करके, जो इसका पेड़ वाला पार्ट है वो टूट के कहाँ पे आ गया है, बैंड के यहाँ पे टूट के यहाँ पे बैंड हो चुका है। ठीक है, जो कि एंगल यहाँ पे कितना डिग्री का बना रहे हैं, तीस डिग्री का एंगल बन रहा है। ठीक है, the distance between from the foot of the tree the point where the top of the touch of the ground is eight metre. जहाँ पे ये पेड़, जो ये ग्राउंड है, जहाँ पे पेड़ का फुट है और जहाँ पे पेड़ के टॉप ने टच किया यहाँ से यहाँ तक, ये कितना है, एट मीटर है। ठीक है, हमें क्या निकालना है, हाइट ऑफ द ट्री निकालना है इसके अंदर। तो कैसे कैसे करना है वो चीज़ देख लेते हैं हम। Question no. 2 का जो सॉल्यूशन है वो कैसे होगा, डायग्राम हमने बना लिया, हमें इसके अंदर निकालना क्या है, हमें निकालना है हाइट ऑफ द ट्री। तो ट्री की हाइट कौन सी है, एक तो ये भी है एक्स, जिसको हमने एक्स मान लिया, और इसको मान लिया वाई। तो ये भी पेड़ का हिस्सा है और ये भी पेड़ का हिस्सा है, दोनों चीज़ पेड़ के हिस्से हैं। कैसे, क्योंकि ये जो टूट के जो तिरछा ये वाला लाइन है वो भी तो पेड़ का ही पार्ट है, क्योंकि उसका जो टॉप है और टच करके, मतलब कि जो ऊपर था वो टूट करके यहाँ पे टच कर टच, टच किया इसने। ठीक है, तो ये भी पेड़ का हिस्सा है और ये भी पेड़ का हिस्सा है। इसको मान लेता हूँ ए, इसको मान लेते हैं बी, इसको मान लेते हैं सी। ठीक है, पहले हम एक्स की वैल्यू निकालेंगे। देखो height of tree, height of tree निकालने के लिए हम क्या करेंगे, एक्स की वैल्यू निकालेंगे, वाई की वैल्यू निकालेंगे, दोनों को क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे। नॉर्मली यहाँ तक आपको कॉन्सेप्ट समझ में आया। थीटा कितने डिग्री का है, तीस डिग्री का। अगर मैं चाहता हूँ कि जो है मुझे x की वैल्यू निकालनी है, तो मतलब ए बी की वैल्यू निकालनी है, वो है x, जो कि क्या है, परपेंडिकुलर है। क्या है, परपेंडिकुलर। और एट मीटर मेरे लिए क्या है, बी सी, जो कि आठ मीटर है, और ये मेरे लिए किसका काम करेगा, बेस का काम करेगा। तो हमने अभी पढ़ा था पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, तो P और B, P और B किस में आ रहा है, इस वाले कॉलम में आ रहा है, और ये किसका पार्ट है, टेन का पार्ट है। तो P अपॉन में B जो है वो किसका पार्ट होता है, वो टेन थीटा होता है। P की वैल्यू कितनी है x, B की वैल्यू कितनी है आठ, और टेन थीटा मतलब कि टेन तीस डिग्री, x अपॉन में आठ, टेन तीस की वैल्यू कितनी होती है, वन बाई रूट थ्री।
देन एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, एक्स इक्वल टू आ जाएगा आपका एट अपॉन में रूट थ्री, जो कि इक्वेशन नंबर वन मान लेते हैं इसको, ठीक है। अब हम निकाल लेते हैं वाई की वैल्यू। जब मुझे निकालना हो वाई का मान, तो y क्या है मेरे लिए, मेरे लिए ए सी है, जो कि क्या है मेरे लिए हाइपोटेनस है, ठीक है। एंड गिवन क्या है आपको बी सी, जो कि एट मीटर है, जो कि क्या है मेरे लिए बेस। तो बी और एच, बी और एच किस में आ रहा है, कोस में आ रहा है। बी और एच किस में आ रहा है, कोस में। तो कोस थीटा लगता है, थीटा की जगह पे थर्टी डिग्री है, मैंने थीटा भर दिया। बेस कितना है मेरे लिए आठ, और हाइपोटेनस कितना है y equal to cos thirty degree की वैल्यू कितनी होती है, root three by two. And then यहाँ पे कितना हो जाएगा, या फिर इसको यहाँ पर रख लो, आठ दूनी सोलह, y equal to root three. Y की वैल्यू कैसे आएगी, ये यहाँ जाएगा तो y की वैल्यू आ जाएगी सोलह अपॉन में रूट थ्री, इक्वेशन नंबर टू। दोनों को हमें क्या करना है, ऐड कर देना है। देन हमें क्या मिल जाएगा, हाइट ऑफ द ट्री मिल जाएगा। तो यहाँ पे मैं कर, करवा देता हूँ, x प्लस में y हाइट ऑफ ट्री है, तो यहाँ पे x आएगा एट अपॉन में रूट थ्री प्लस में सिक्सटीन बाई में रूट थ्री, एलसीएम ले लेंगे, रूट थ्री आ जाएगा इसका एलसीएम। एंड देन आठ प्लस में सोलह दोनों मिला के होते हैं चौबीस बटे में रूट थ्री। जब कभी भी वैल्यू रूट में हो तो उसको हम रैशनलाइजेशन करते हैं। रैशनलाइजेशन कैसे करेंगे, रूट थ्री जो है यहाँ पे root three by root three कर सकते हैं। तो चौबीस रूट तीन बटे में रूट तीन की गुणा रूट तीन से करेंगे तो तीन आ जाएगा, तीन कम तीन, तीन आठ चौबीस, आठ रूट तीन मीटर क्या आ जाएगा, हाइट ऑफ द ट्री आ जाएगा। तो ये भी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट था। बच्चे क्या करते हैं, मैं उसमें गलतियाँ बता देता हूँ, बच्चे बस खाली एक्स की वैल्यू निकाल के आते हैं, इसलिए क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। पेपर में कई बार पूछा जा चुका है। ये इसीलिए इंपॉर्टेंट क्योंकि वैल्यू इसमें या तो बच्चे एक्स की निकालेंगे या तो वाई की निकालेंगे। हमें दोनों की वैल्यू निकालनी है, दोनों को निकालने के बाद लास्ट में हमें उसको जोड़ना भी है, क्योंकि ये भी वैल्यू ट्री की है और ये भी जो वैल्यू है ट्री की है, मतलब ये भी हाइट ट्री का है, ये भी हाइट ट्री का ही है, ठीक है। तो आई होप आपको क्वेश्चन नंबर सेकंड भी समझ में आ गया होगा। आता हूँ question number three, question question समझाता हूँ। नॉर्मली क्या है इस क्वेश्चन में कि एक कंस्ट्रक्टर है, वो ये चाहता है कि जो बच्चे क्या है पाँच साल से छोटे हैं तो जो स्लाइड होनी चाहिए उसकी ऊंचाई एक पॉइंट पाँच मीटर होनी चाहिए और जो उसके बीच का एंगल होना चाहिए वो कितना होना चाहिए, तीस डिग्री का। वैसे ही अब जो बच्चे बड़े हैं, बड़े बच्चे के लिए भी एक स्लाइड बना रहे हैं जिसकी हाइट होनी चाहिए तीन मीटर और उसके बीच का एंगल होना चाहिए साठ डिग्री। तो ये दोनों स्लाइड वो तैयार करवाना चाहता है। तो हमें बताना है कि ये स्लाइड जो है वो कितना होगा, ठीक है। ये अभी स्लाइड निकालना है हमें, ठीक है, कि ये झूले का जो पार्ट है आपका, कि ये इस पर झूलेंगे ना बच्चे, तो ये क्या होगा, कितना होगा। तो ये एक्स मान लेते हैं, इसको वाई मान लेते हैं, इसको ए का नाम दे दिया, इसको बी का, इसको सी का, इसको P and Q and R। तो दो ट्राइंगल है, एक ए बी सी और एक पी क्यू आर। तो मैं दोनों को यहाँ पे सोल्व करूँगा। एक ट्राइंगल है आपके पास ए बी सी, इसके अंदर थीटा कितना है, पहले थीटा निकाल लो तीस डिग्री। एंड एक ट्राइंगल है आपके पास पी क्यू आर, यहाँ से थीटा निकाल लो साठ डिग्री। यहाँ पे परपेंडिकुलर देखो वन पॉइंट फाइव है और यहाँ पे परपेंडिकुलर कितना है, तीन मीटर। निकालना क्या है अब इसके अंदर, निकालना हमें है हाइपोटेनस, क्योंकि ये जो तिरछी लाइन होती है वो हमारा क्या होता है, हाइपोटेनस होता है। हाइपोटेनस निकालना है, हाइपोटेनस क्या है, एक्स, यहाँ पे हाइपोटेनस क्या है, वाई। तो इसके अंदर हमें ये देखना है कि हमें निकालना क्या है, हमें निकालना है हाइपोटेनस। दोनों चीज़ में हमें हाइपोटेनस निकालना है, मतलब स्लाइड कितना है ये चीज़ देखना है। तो पी और एच किस में आ रहा है, देखो पी और एच आ रहा है साइन में, तो यहाँ पे साइन का ही फॉर्मूला लगेगा, तो लगाते हैं पी बाई में एच साइन थीटा, यहाँ पे भी लगाएंगे P H sine theta. P की वैल्यू कितनी है वन पॉइंट फाइव, एच की वैल्यू कितनी है एक्स, साइन थीटा की वैल्यू भरेंगे यहाँ पे तीस डिग्री, यहाँ पे पी और एच लगाएंगे, पी की वैल्यू थ्री, एच की value y equal to sine, यहाँ पे भरेंगे साठ डिग्री, क्योंकि थीटा कितना है यहाँ पे साठ है। तो वन पॉइंट फाइव अपॉन में एक्स इक्वल टू इसकी वैल्यू होती है one by two, two divide में है तो one point five multiply two equal to x, x की वैल्यू आ जाएगी डेढ़ की गुना दो से, तो डेढ़ दूनी कितना होता है तीन होता है, तो तीन मीटर आ जाएगा इसका। और इसका आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपका कितना आ रहा है। देखो दोनों क्वेश्चन को मैंने पैरेलली सॉल्व कर दिया, एक क्वेश्चन के अंदर ही आपको दो क्वेश्चन दे दिए थे, तो आपको इस तरीके से करना रहेगा। आई होप आपको ये क्वेश्चन भी अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो वीडियो को ज़रूर से ज़रूर एक लाइक करना, क्योंकि मैं आपके लिए बहुत ही ज़्यादा मेहनत कर रहा हूँ और आपको और अच्छा कंटेंट दूँ, इसलिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, जिससे मेरा मोटिवेशन बढ़ेगा। ठीक है, देखते हैं Question no. फोर में क्या कह रहा है। Question no. फोर ये कह रहा है angle of elevation of a top of the tower from the foot of the ground, जो ठीक है, which is the thirty metre away from the foot of the tower is thirty degree. देखो इसके अंदर जो एंगल बन रहा है, मैं डायग्राम आपको बताता हूँ तो आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा कि स्टेटमेंट में बोला क्या है। स्टेटमेंट में बोला ये है कि यहाँ पे आपके फुट ऑफ, यहाँ पे जो एंगल ऑफ एलिवेशन है वो थर्टी डिग्री है, और यहाँ से लेकर यहाँ तक जो दूरी है वो कितनी है, थर्टी मीटर है। तो ए बी सी, और इसके अंदर आपको निकालना क्या है, हाइट ऑफ द टावर, मतलब एच। तो बात किसकी हो रही है बताओ भाई, बात पहले मैं थीटा निकाल देता हूँ। थीटा जो है आपका तीस डिग्री है, ये आपका बी सी क्या हो जाएगा, बी सी आपका हो जाएगा तीस मीटर, मतलब कि बेस, और ए बी की बात कर रहे हैं, ए बी है एच, जो कि किसका काम करेगा, परपेंडिकुलर का। बात आ गया पी और बी, पी और बी किसका होता है, किसका रेशो होता है, टेन का रेशो होता है। तो मैं लगा दूंगा पी अपॉन में बी, जो कि होता है टेन का रेशो, टेन थर्टी डिग्री यहाँ पे लगा देंगे। ठीक है, तो टेन थर्टी डिग्री लगाने के बाद पी की वैल्यू एच है, बी की वैल्यू कितनी है, बी की वैल्यू thirty degree and tan thirty की वैल्यू वन बाई रूट थ्री, तो एच की वैल्यू आ जाएगी थर्टी अपॉन में रूट थ्री। मैंने आपको बताया था कि नीचे आपके रूट नहीं रहना चाहिए, तो हम क्या करेंगे, रैशनलाइजेशन करेंगे। तो थर्टी रूट थ्री बाई में कितना आ जाएगा थ्री, क्योंकि root three root three multiply करते थ्री हो जाएगा, तो यहाँ पे ten root three metre is called answer. ठीक है, ये आपका आंसर आ गया है। कुछ भी मतलब इंग्लिश में मैं कमज़ोर हूँ थोड़ा। तो आपको Question no. चार भी हो गया, आपको एक से लेकर चार तक क्वेश्चन कराए, आपको सभी की सभी पार्ट्स अच्छे से मैंने समझा दिए, कैसे क्वेश्चनों को तोड़ना है, कैसे मचोड़ना है क्वेश्चनों को, कैसे मतलब कि क्वेश्चन को बिल्कुल हैंग ओवर कर देना है क्वेश्चन को। स्टेटमेंट वाले, स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन को तो ऐसे ही आपको प्रॉब्लम आएगी, लेकिन धीरे धीरे अगर आप ऐसे ही समझने की आदत डाल लोगे जैसे मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, ठीक है, तो आपको बिल्कुल ही ईजी लगने वाले हैं सारे के सारे स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन। ठीक है, कोई दिक्कत आपको आने वाली नहीं है खास। फाइव, Question no. फाइव में क्या कह रहा है, kite is flying the height of the sixty metre above from the ground.
ठीक है, एक पतंग उड़ रहा है ग्राउंड से 60 मीटर ऊंचा। The string attach to the kite temporarily tied to the point of the ground, जो कि उसका धागा बंधा हुआ है एक पॉइंट से बंधा हुआ है, ठीक है, और उसके बीच में जो एंगल बना है वो 60 डिग्री है। हमें निकालना है धागे की लंबाई कितनी होगी, ठीक है, हमें धागे की लंबाई निकालनी है। तो एक पतंग उड़ रहा है 60 मीटर ऊंचा और जो धागा बंधा हुआ है उसका ग्राउंड पर है, और यहाँ पे जो एंगल है वो कितना डिग्री है, 60 डिग्री है। हमें निकालना क्या है, धागे की लंबाई। धागा क्या होगा, यही तो होगा धागा। इसको हम मान लेते हैं एक्स, ए बी सी। तो ये जो हमें निकालना है वो निकालना है हमें ए सी, जिसको जिसको मैंने क्या मान लिया एक्स, धागे की लंबाई को एक्स मान लिया, जो कि मेरे लिए क्या हो जाएगा हाइपोटेनियस, ठीक है। एंड then आपको ए बी दिया हुआ है, ए बी की वैल्यू कितनी है 60 मीटर। तो दो चीज़ देखना है आपको क्या क्या दिया हुआ है, हाइपोटेनस और ये क्या है परपेंडिकुलर। पी और एच किसका कॉलम होता है, ये किसका रेशियो होता है साइन थीटा का। पी और एच किसका होता है, साइन थीटा का होता है। तो पी की वैल्यू कितनी है 60, हाइपोटेनस की वैल्यू है एक्स, साइन थीटा मतलब साइन थीटा की जगह पे क्या है 60, तो साइन साठ, साठ बटे में एक्स, साइन साठ की वैल्यू रूट तीन बटे में दो, ये वैल्यू इधर आएगी तो एक सौ बीस, रूट तीन नीचे आएगा, इधर जाएगा एक्स। अब मैंने आपको बताया था कि रूट की वैल्यू कभी भी नीचे नहीं रहती, हम क्या करते हैं रैशनलाइजेशन करते हैं। देन रैशनलाइजेशन क्या होगा, एक सौ बीस बटे में रूट तीन एंड देन रूट तीन बाई में रूट तीन, एक सौ बीस रूट तीन, रूट तीन की मल्टीप्लाई रूट तीन से करेंगे तो कितना आएगा तीन, तीन एकम तीन, तीन चौके बारह, तो चालीस रूट तीन की आ जाएगा, चालीस रूट तीन मीटर की आ जाएगा, धागे की लंबाई आ जाएगी और ये हमारा क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा, ठीक है। आई होप आपको Question no. 5 भी अच्छे से समझ में आ गया होगा। हर एक स्टेटमेंट को मैं अच्छे से समझा रहा हूँ, हर एक वर्ड को अच्छे से समझा रहा हूँ, ठीक है। सिक्स देखो, Question no. 6 में क्या कह रहा है, a one point five tall metre tall boy is standing at some distance from a thirty metre tall a building, मतलब कि एक 30 मीटर ऊंचा एक बिल्डिंग है जिससे कुछ दूरी पर क्या खड़ा है, एक डेढ़ फुटिया, मतलब कि 1.5 मीटर एक लड़का खड़ा हुआ है। The angle of elevation from his eyes, उसकी आंखों से जो एंगल ऑफ एलिवेशन बन रहा है वो 30 डिग्री है और इंक्रीज हो चुका है वो कितना 60 degree. Find the distance walk toward the building, मतलब कि वो जो लड़का है वो बिल्डिंग की तरफ कितना आगे बढ़ा, वो चीज़ हमें निकालना है। तो मेन जो इसका है कॉन्सेप्ट मैं आपको इसके डायग्राम से समझाता हूँ। देखो तीस सॉरी साठ मीटर ऊंचा क्या है एक बिल्डिंग, ठीक है, 60 मीटर ऊंचा बिल्डिंग है, सॉरी 30 मीटर ऊंचा एक बिल्डिंग है, यहाँ पे 30 मीटर एक ऊंचा बिल्डिंग है और इसकी कुछ दूरी पर लड़का खड़ा है जिसकी, जिसकी हाइट कितनी है 1.5 मीटर, उसका आँख ये रहा और उसकी आंखों से जो है यहाँ पे बिल्डिंग के टॉप पे जो एंगल ऑफ एलिवेशन बन रहा है वो 30 डिग्री बन रहा है। और फिर ये लड़का थोड़ा सा यहाँ पे आया और फिर एंगल ऑफ एलिवेशन जो बन रहा है वहाँ पे कितना डिग्री बन रहा है 60 डिग्री बन रहा है। मतलब कि ये जो लड़का है यहाँ से लेकर यहाँ तक कितना डिस्टेंस इसने कवर किया, ये डिस्टेंस हमें इसके अंदर फाइंड करना है। तो मैं इसको मान लेता हूँ ए, इसको मान लेता हूँ बी, इसको सी और इसको डी।
इस टाइप के क्वेश्चन को करने के लिए मैं आपको सारी ही चीज़ बता देता हूँ। देखो बिल्डिंग की टोटल हाइट जो ग्राउंड लेवल से मैं बात करूँ, ग्राउंड लेवल से, तो बिल्डिंग की जो हाइट है वो थर्टी मीटर है। ग्राउंड लेवल से कितना है, थर्टी मीटर। अब हमें तो ओनली कितना चाहिए, ए बी की वैल्यू चाहिए। तो ए बी की जो वैल्यू आएगी वो तीस में से माइनस करेंगे वन पॉइंट फाइव, क्योंकि वन पॉइंट फाइव इतना वन पॉइंट फाइव है, क्योंकि ये जो लड़का है वो वन पॉइंट फाइव का है ना, वन पॉइंट फाइव मीटर का है। तो मैं इसमें से माइनस करूँगा तो कितना आ जाएगा, ट्वेंटी एट पॉइंट फाइव मीटर जो है वो मेरे को ये मिल जाएगा ए बी। ठीक है, ये चीज़ हमने निकाल ली। अब इसके अंदर से आपको जो है यहाँ पे एक कॉलम बना लेना है। बिल्कुल क्वेश्चन को मैं आपको, मैंने कहा था स्टार्टिंग में ही कि मैं आपको हर एक क्वेश्चन को ईजी करके बताऊंगा, तो वो सारी ही चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ। तो सबसे पहले क्या करेंगे, इसमें दो ट्रायंगल निकालेंगे। एक ट्रायंगल ये हो जाएगा आपका A B C, A B C, एक ट्रायंगल आपका ए बी सी, और दूसरा ट्रायंगल निकाल लेंगे A B D, A B D. निकालना क्या है वो सब आपको मन में सोचना है, डी से लेके सी, मतलब कि डी सी की वैल्यू निकालनी है। ठीक है, बात आई समझ में। अब इस ट्रायंगल के अंदर ए बी सी के अंदर थीटा निकालो, थीटा साठ, इसके अंदर थीटा निकालो, इसके अंदर थीटा तीस। इसके अंदर बेस कितना है, ए बी सी के अंदर बेस है बी सी, बी सी क्या है आपके लिए बेस, ए बी क्या है इसके लिए, ए बी इसके लिए है परपेंडिकुलर, जो कि वैल्यू कितनी है इसकी ट्वेंटी एट पॉइंट फाइव। यहाँ पे भी बेस निकाल लो, इसका बेस क्या होगा, डी बी, डी बी इसका बेस होगा, एंड इसका परपेंडिकुलर क्या होगा, परपेंडिकुलर होगा इसका ए बी twenty eight point five metre. यहाँ तक आपको सब कुछ क्लियर हो गया। अब दोनों को करते हैं सॉल्व। इसके अंदर क्या क्या आया, देखो ये बेस आया, ये परपेंडिकुलर आया, बेस अपॉन में परपेंडिकुलर या फिर परपेंडिकुलर में अपॉन में बेस, किसका रेशियो होता है, टेन थीटा का रेशियो होता है। तो मैं लगा लेता हूँ पी अपॉन में बी। अब क्वेश्चन ये आ सकता है आपका कि पी अपॉन में बी लगाया, बी अपॉन में पी लगाएंगे तो क्या होगा, बी अपॉन में पी लगाओ तो यहाँ पे क्या होगा, कुछ नहीं, कोट हो जाएगा, क्योंकि बी अपॉन में पी जो रेशियो होता है वो किसका होता है, कोट का होता है। वो मैंने आपको एट चैप्टर जब आपको करवाया था basic trigonometry basic to advance में, उसमें आपको सारी चीज़ मैंने आपको बता रखी है। परपेंडिकुलर की वैल्यू कितनी है, ट्वेंटी एट दशमलव फाइव, एंड बेस की वैल्यू कितनी है, बेस की वैल्यू है बी सी, यहाँ पे टेन थीटा की वैल्यू भरोगे आप सिक्सटी डिग्री, ठीक है, ट्वेंटी एट पॉइंट फाइव अपॉन में B C equal to tan sixty की वैल्यू होती है रूट थ्री, तो अट्ठाईस पॉइंट पाँच अपॉन में root three equal to B C. इसको मान लेते हैं इक्वेशन नंबर वन। यहाँ से आपको बी सी की वैल्यू मिल चुकी है। अब यहाँ पे चलते हैं, यहाँ पे भी लगाएंगे। ये आपका क्या है, परपेंडिकुलर, ये है आपका बेस, परपेंडिकुलर अपॉन में बेस किसका फॉर्मूला होता है, टेन थीटा का होता है। एंड परपेंडिकुलर की वैल्यू कितनी है, परपेंडिकुलर आपका है twenty eight point five, base, base आपका ये पूरा बेस है, तो ये पूरा बेस क्या है, डी बी, जो कि कितना है टेन थीटा की वैल्यू भरेंगे कितना, तीस डिग्री, तो यहाँ पे मैं भर देता हूँ तीस degree. Twenty eight point five D B के मैं लिख सकता हूँ डी सी प्लस में बी सी, डी सी प्लस में बी सी, क्योंकि ये प्लस में ये इक्वल टू वन अपॉन में रूट थ्री, क्योंकि टेन तीस की वैल्यू होती है one by root three. Multiply कर लेते हैं, ये यहाँ पे जाएगा, ये यहाँ पे आएगा, तो अट्ठाईस पॉइंट पाँच equal to D C plus में बी सी, और यहाँ पे Question no. 1 में देखो बी सी की वैल्यू यहाँ पे मैंने निकाल रखी है अट्ठाईस पॉइंट पाँच बाई रूट थ्री, इसमें ये वैल्यू भर दो अट्ठाईस पॉइंट पाँच equal to D C plus में अट्ठाईस पॉइंट पाँच बाय में रूट थ्री, यहाँ पे सॉरी रूट थ्री भी साथ ही में आएगा, ये वाला रूट थ्री, ठीक है। तो यहाँ पे मैं मल्टीप्लाई में लिख देता हूँ रूट थ्री, तो अट्ठाईस पॉइंट पाँच रूट थ्री एंड ये प्लस का इधर आके माइनस का हो जाएगा अट्ठाईस पॉइंट पाँच अपॉन में root three equal to D C. Common क्या आ रहा है यहाँ से, कॉमन आ रहा है यहाँ पे आपका अट्ठाईस पॉइंट पाँच कॉमन आ रहा है, यहाँ पे रहेगा root three minus one by root three equal to D C. हमें डी सी की वैल्यू निकालनी है तो डायरेक्टली आप इसको सॉल्व करेंगे, डी सी की वैल्यू आने वाली है, ठीक है। तो अट्ठाईस पॉइंट पाँच एलसीएम लेंगे कितना आएगा रूट थ्री, एंड यहाँ पे इसकी मल्टीप्लाई इसको एलसीएम लेंगे तो कितना हो जाएगा three minus one equal to D C. तो अट्ठाईस पॉइंट पाँच, तीन में से एक गया दो, बाई में रूट बाई में रूट तीन इक्वल टू डी सी। अब क्या करेंगे हमें पता है, मैंने आपको बताया था बाई में अगर रूट के फॉर्म में हो तो हम क्या करते हैं रैशनलाइजेशन कर लेते हैं, ठीक है। तो अट्ठाईस पॉइंट पाँच गुणा दो करेंगे तो अट्ठाईस दूनी छप्पन और पॉइंट पाँच और पॉइंट पाँच और पॉइंट पाँच कितना हो गया सत्तावन, तो सत्तावन बाई में रूट तीन एल, हमने क्या किया रैशनलाइजेशन कर लिया, रूट तीन मल्टीप्लाई रूट तीन, तो सत्तावन रूट तीन बाई में तीन कट के कितना आ जाएगा उन्नीस पे कट रहा है, तो उन्नीस रूट तीन मीटर क्या आ जाएगा, ये हमारा आंसर आ जाएगा कि इतना ये आगे बढ़ा। नंबर सेवन में क्या है, फ्रॉम ए पॉइंट, एक पॉइंट से ग्राउंड पर the angle of elevation of a bottom and the top of a transmission tower, मतलब कि पहले क्या हुआ है बॉटम बोला है, उसके बाद उसने बोला है top, the transmission tower fix at the top of the twenty metre high building are forty five degree and sixty degree respectively, find the height of the tower. Question पूरा पढ़ने का ये चीज़ समझ में आती है कि एक 20 मीटर ऊंचा एक बिल्डिंग है। पहले यहाँ पर मैं डायग्राम बनाता हूँ, Question no. है आपका ये सेवन, बीस मीटर ऊंचा एक बिल्डिंग है ग्राउंड पर, ठीक है, और उसके ऊपर क्या है एक ट्रांसमिशन टावर लगा दिया गया है। तो यहाँ पे बॉटम से एक एंगल बन रहा है और एक एंगल बन रहा है आपका टॉप से, ठीक है। उसने स्टार्टिंग में क्या बोला था, बॉटम से, बॉटम पे तो यहाँ पे बन रहा है आपका 45 डिग्री एंड टॉप से बन रहा है यहाँ पे आपका 60 डिग्री, ठीक है। और जो बिल्डिंग की हाइट है वो कितनी है 20 मीटर। हमें निकालना है कि जो ट्रांसमिशन टावर होगा उसकी हाइट कितनी होगी। ट्रांसमिशन टावर तो ऊपर लगा है ना बिल्डिंग के ऊपर, तो इसको मान लेते हैं ए, इसको मान लेते हैं बी, इसको मान लेते हैं सी, ये दोनों थीटा हो गए। करने का तरीका मैं आपको दे रहा हूँ, Question no. 7 करवाऊंगा, Question no. 8 बिल्कुल सेम इसी तरीके से डायग्राम बनवाऊंगा आपको ठीक है, और आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। इस क्वेश्चन को आपको ध्यान से समझना पड़ेगा कि इस क्वेश्चन में बोला क्या गया है। क्या है कि इसके अंदर दो ट्रायंगल निकाल लो, एक ट्रायंगल निकाल लेते हैं, इसको मैं नाम देता हूँ ए बी सी, इसको नाम देते हैं डी। तो एक ट्रायंगल निकल जाएगा आपका ए बी सी, एक ट्रायंगल निकल गया ए बी सी, और दूसरा ट्रायंगल निकल जाएगा आपका डी बी सी, डी बी सी। दोनों के थीटा निकाल लो। ए बी सी के अकॉर्डिंग थीटा क्या निकल जाएगा, इसके अकॉर्डिंग निकल जाएगा थीटा साठ, इसके अकॉर्डिंग थीटा निकल जाएगा आपका फोर्टी फाइव डिग्री, ठीक है। एंड अगर मैं ए बी सी की मैं बात करूँ, ए बी सी की बात करूँ तो परपेंडिकुलर हो जाएगा आपका बीस प्लस में एच, क्योंकि ये कंप्लीट क्या है ए बी, तो बीस प्लस में एच, ठीक है। एंड बेस क्या होगा इसका बी सी, ठीक है। एंड यहाँ पर हम देखें इसका, इसके अकॉर्डिंग देखें तो डी बी जो है वो ट्वेंटी मीटर है। एंड यहाँ पे जो थीटा हो गया, तो ये डी बी हो गया आपका परपेंडिकुलर, और बेस कितना है इसका बी सी, इसका बेस हो जाएगा। पहले हम कोशिश करेंगे छोटे वाले ट्रायंगल को सॉल्व करना, छोटे वाले ट्रायंगल को सॉल्व कर लेते हैं, क्या आएगा देखते हैं। परपेंडिकुलर अपॉन में बेस के साथ सॉल्व करेंगे तो क्या होता है, टेन का टेन फोर्टी फाइव हो जाएगा, क्योंकि टेन थीटा होता है। टेन थीटा, थीटा की जगह पे क्या भरेंगे हम, फोर्टी फाइव डिग्री भरेंगे। परपेंडिकुलर की वैल्यू कितनी हो जाएगी, परपेंडिकुलर की वैल्यू हो जाएगी आपकी ट्वेंटी, बेस की value B C tan forty five की one, and then B C की वैल्यू कितनी हो जाएगी ट्वेंटी मीटर, ठीक है। ये क्रॉस मल्टीप्लाई करते ही ट्वेंटी मीटर हो जाएगा आपका बेस, ठीक है। समझ में आया। अब हम ट्रांसमिशन टावर की हाइट यहीं से डायरेक्टली निकाल लेंगे, क्योंकि यहाँ पे है परपेंडिकुलर अपॉन में बेस, जो कि किसका होता है टेन, यहाँ पे थीटा क्या है साठ डिग्री, ठीक है। परपेंडिकुलर कितना है, परपेंडिकुलर है ट्वेंटी प्लस में एच, बेस की वैल्यू डायरेक्टली पुट कर दो, बेस तो यहाँ पे बी सी है और बी सी की वैल्यू यहाँ पे हम निकाल चुके हैं ट्वेंटी, तो ठीक है। पहले ये सॉल्व करने का आपको बेनिफिट होगा। इसकी वैल्यू क्या होती है, इसकी वैल्यू होती है रूट थ्री, एंड then यहाँ पे हम इसको वैल्यू को भेजेंगे तो हो जाएगा ट्वेंटी रूट थ्री। हमें तो इसकी वैल्यू निकालनी है एच की, तो एच को यहीं छोड़ दो, बीस रूट तीन, बीस है इधर प्लस का इधर आके माइनस का हो जाएगा, बाकी वही आपका बेसिक कॉन्सेप्ट लगेगा, बीस कॉमन ले लिया, रूट तीन माइनस वन मीटर क्या हो जाएगा आपका ट्रांसमिशन टावर का हाइट हो जाएगा। में क्या बोला है, statue is one point six metre tall stand on the pedestal, मतलब कि एक स्टैचू है जो कि पेडेस्टल के ऊपर खड़ा है और जो स्टैचू की हाइट है वो कितनी है वन पॉइंट सिक्स मीटर। देखो पेडेस्टल क्या होता है, पेडेस्टल आपने देखा होगा कहीं पे मूर्ति खड़ी रहती है चौराहे पे, तो चौराहे पे जो मूर्ति खड़ी रहती है उसके लिए हम क्या बनाते हैं, बेस बनाते हैं, तो वही बेस क्या कहलाता है, पेडेस्टल कहलाता है। तो ये आपने पेडेस्टल बना लिया, पेडेस्टल के ऊपर एक वन पॉइंट छः मीटर क्या है मूर्ति खड़ी है। एंड then इसमें बोला हुआ है from a point the ground the angle of elevation top of the statue is sixty degree, मतलब कि स्टैचू के टॉप से जो है एंगल ऑफ एलिवेशन कितना है सिक्सटी डिग्री। एंड आगे क्या बोला, फ्रॉम द सेम पॉइंट, उसी पॉइंट पर the angle of elevation top of the pedestal, जो पेडेस्टल का टॉप ये होगा, पेडेस्टल का टॉप ये है, तो यहाँ से कितने डिग्री का कोण बन रहा है, यहाँ से बन रहा है आपका फोर्टी फाइव डिग्री का।
ठीक है, हमें निकालना है find the height of the pedestal. Pedestal की हाइट क्या होने वाली है, तो पेडेस्टल की हाइट तो हम आसानी से निकालेंगे, जैसे हमने पिछले क्वेश्चन में किया सेम इसी तरीके से इसमें भी करेंगे। पेडेस्टल की हाइट को मान लेंगे एच, इसके अंदर दो ट्रायंगल निकाल लेंगे ए बी सी और डी। ठीक है, एक ट्रायंगल आपका निकल जाएगा बी सी डी, एक निकल जाएगा आपका ए ए सी डी। तो दोनों को सॉल्व करेंगे, जिसकी जो वैल्यू आएगी मैं यहाँ पे बता देता हूँ आपको। जो इसका परपेंडिकुलर होगा कितना होगा, 1.6 प्लस में एच, क्योंकि ये पूरा है ना। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबी हो जाएगी, इसलिए मैं आपको इसी वीडियो में सारे के सारे क्वेश्चन नहीं करवाऊंगा करवाऊंगा। इसके लिए मैं आपको पार्ट टू बना देता हूँ। पहले आप आठ क्वेश्चन को पक्के करो, आठ क्वेश्चन को समझो, और जो अगली वीडियो है बहुत ही जल्द आपके सामने आ जाएगी। और आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करना, शेयर ज़रूर करना, क्योंकि वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है यार। ठीक है, thank you so much.